हो सकता है मैं आपके साथ ना रहूँ लेकिन अब मुझे कोई भी चिंता नहीं है किसी का भी डर नहीं है पेरी आखों ने चमतकार दिखाया भगवान का यह वर्ट्स हैं मार्टिन लुदर किंग जूनियर के जो एक कमाल के ओरेटर थे एक ऐसे ओरेटर जब बोलते थे तो लोग बिलकुल शान्त सरिंडर कर देते थे फ्रीडम स्पीच आपने सुनी है कि नहीं जरूर सुनियेगा नेट पे अविलेबल है पांच मिनट की मज़ा आ जाएगी आपको मार्टिल लुदर किंग जूनियर की बात करें दोस्तों तो जिस तरीके से भारत ने भारत में गांधी जी ने सिवल राइट्स मुवमेंट चलाय था ना गांधी जी से पूरी दुनिया इंस्पायड है मार्टिल लुदर किंग जूनियर भी गांधी जीजे इंस्पायर थे में इंस्पिरेशन अमेरिका में सिविल राइट्स मुबिट चला दिया था मार्टिल लुदर जूनियर की बायोग्राफी मैंने पूरी कवर की है ठीक है आप इसको देखेगा इतना सब कुछ करने के बाद इतनी अच्छाई करने के बावजूद 49 साल के थे ये सिर्फ और सिर्फ 39 एर्स के थे ये मार दिया गया इनको ऐसासिनेट कर दिया गया यह आप देख रहे हैं यह आखरी फोटो है शाम 6 बजे की अपनी बालकनी में आए लॉरेन होटल की बालकनी में आए और कुछी वक्त बाद एक शॉट सुनाई देता है मार्टिल लुदर किंग के गले पे गोली लगती है पीछे गर्दन पे गोली लगती है वही धेर हो जाते है एक बहुत ही unfortunate event तो आज हम इस assassination की बात करेंगे मार्टिल लुदर किंग की बात करेंगे और इनको मारा क्यों गया उसकी भी बात करेंगे तो चली आगे बढ़ते हैं मार्टिल लुदर किंग जूनियर ऐसासिनेशन यह आप देख सकते हैं यह ठीक इसके बात की तस्वीर है अब दोस्तों आपको पते ही है कि मैं Assassination of Political Leaders ये सीरीज चला रहा हूँ और बहुत अच्छा response मिला आपका Thank you so much Indra Gandhi, Rajiv Gandhi, Abraham Lincoln, John F. Kennedy, Sheikh Mujibur Rahman इन सब का Assassination मैंने cover किया मात्मा गांदी और आज हम Martin Luther King Jr. के Assassination की स्टोरी देखेंगे ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं सिरन्सको रिकनेक्ट मेरा Facebook page है सिद्दान तक नियोतरी के नाम से मेरी Facebook profile है दोनों ही जगा प्रेचन की PDF रे सकते हैं सवाल भी बूच सकते हैं कमाल की किताब लिखी है गौरफ सर ने Failure to Triumph इसको Study IQ के वेबसाइट से प्रेबुक करिए Study IQ का आप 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 इसको Play Store से डाउनलोड करिए आपको बहुत ज़्यदा फाइदा होगा अब मैं ट्विटर पे आगया हूँ यह रही मेरी ID तो सबसे पहले हम बात करते हैं Martin Luther King Jr. की कौन है एक Martin Luther थे वो अलग है Lutheranism उनकी बायाग्राफिय मैंने अलग रिव्यू की है वो तो 15th सेंचुरी के रिफॉर्मर थे पास्टर थे जिन्होंने Catholic Church को ही चैलेंज कर दिया था वो अलग थे यह है Martin Luther King Jr. समझ रहे हैं तो इनकी बायाग्राफिय मैंने कवर की है आप जरूर देखिएगा 1929 को इनका जनम हुआ 15 जन्वरी ठीक है एटलांटान में जन्में अमेरिका में जन्में ये अमेरिकन अक्टिविस्ट थे ठीक है अब इनकी शुरुवात कमाल की हुई बहुत पढ़े लिखेतें मार्टिन लुदर किंग जूनियार हाइली क्वालिफाइड पिएचडी किया हुआ था है इन्होंने अब इन्होंने सिविल राइट्स मुव्मेंट स्टार्ट किया लेकिन आप सोचेंगे अमेरिका में किस चीज का सिविल राइट्स मुव्मेंट ब्लाक्स का ब्लाक्स का शोशाड हो रहा है अभी तो नहीं पहले होता था ठीक है कितने सालों तक इनका शोशाड हुआ है स्लेव ट्रेड स्लेवरी पे मेरे 3-4 लेचर है आप जरूर देखिएगा हिस्ट्री और स्लेवरी और भी मैंने 2-3 लेचर कवर किये है देखिएगा इब्राहिम लिंकन की बाइग्राफिक कवर कि उसमें मैंने सिविल वार के बारे में बताया उसमें देखिएगा स्लेव ट्रेड होता था बकायदा अमेरिका को इमाइग्रेंट्स ने बसाया है यह आपको पता ही है अमेरिका में पहले ब्रिटेन आया ओरिजिनल 13 कॉलोनीज कौन अमेरिका में आयता सबसे पहले क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका को खोजा ग्रहते भारत के लिए खोज लिया उन्टोने अमेरिका और बोला यहीं इंडिया है तब ही रेड इंडियन्स महाँ पर बोला जाने लगा लंबी चोड़ी कानी है मैं एक दम शॉर्ट में समझा रहा हूँ फिर इस्पेन आये फ्रांस अमे यह ब्रिटेन ब्रिटेन इधर ओर लेकिन यह जो ब्लाक्स थे ना एफ्रीका से इनको लाके अमेरिका और साउथ अमेरिका साउथ अमेरिका में तो ब्लाक्स को लाला के बसाए गया पूरा साउथ अमेरिका एक तरीके से यह ब्रजील की बात करे तो पुर्तगालियों ने ब्लाक्स को एफ्रीका से उठाके ब और blacks को कोई rights नहीं मिलते तब अमेरिका भले ही 1783 में आजाद हो गया Treaty of Paris sign हो गई 1790 आते आते अमेरिका में सम्विधान मन गया ओरिजिनल 10, 10 amendments, Bill of Rights आ गये अमेरिका ने fundamental rights दे दिये ठीक है, इंसानों के rights लेकिन blacks को rights नहीं दिये George Washington जो की अमेरिका के पहले राष्ट्रपती थे उन तक के पास slave थे blacks को कोई अधिकार नहीं दिये अब यहाँ पे उस समय लोगों का कहना था कि देखो अफरिका में वैसी opportunity नहीं अमेरिका में रहेंगे तो उनको opportunity मिलेगी तो slavery abolish क्यों करनी है slave trade जारी रखो slave trade जारी रहा अब blacks की हालत इतनी ज़्यादा खराब हो गई कि कुछ पूछे नहीं उनको एक commodity समझा जाने लगा जरासा जैसे होता न समान अगर खराब होता उसको फेग देते हैं वैसे blacks अगर कोई भी जैसे मान लीजे कि कोई कोई physically disabled कोई अंदा उसको मार के वहाई फेग देते थे वेकार हमारे कोई काम का नहीं है तो बहुत बुरी हालत थी है ना बड़ी अमानवी इत्रासदी हुई इन लोगों के साथ 1861 में इब्राहेम लिखकर ने 7 ओर शुरू कर दिया USA की बात करें तो नौर्थ में हम देखते हैं नौर्थ फिर भी बहुत बेटर था लेकिन साउथ में साउथ की बात करें तो साउथ में slavery बहुत जादा थी क्योंकि साउथ में होती थी cotton cultivation और cotton cultivation के लिए blacks को बुलाया जाता था कि slavery मलब यहां पे तुम cotton cultivation करो हमारे slave हो और उसके बाद बहुत सारे लोग as a knocker भी इनको रखते थे और बहुत ही खराब व्यवार इनके साथ होता था जरा सी गलती होती थी सौसो कोड़े इनको मारे जाते थे बहुत बुरी हालत 12 years सा slave देखिए कि नहीं आपकी रूख आप जाएगी उसमें पर पर कि अश्चक काहनी पर कि ऑसकर मिला था उसमें पता है क्या स्टोरी एग ब्लाक होता है आपको समझाने के लिए मुझे बताना पड़ रहा है यह ब्लाक एक बड़ा ही समरिध बड़ा ही अमीर थीक है लोग बड़ी उसकी तारीव करते हैं उसको किडिनाप कर लेते हैं, किडिनाप करके उसको बेच देते हैं, ऐसी हालत थी, समझ रहे हैं, इतनी बुरी हालत थी, एक अमीर ब्लाक को बेच दिया उठा के किडिनाप करके, तो अगर हम मार्टिन लुदर किंग की बात करें, तो इधर इन्हों ने Civil Rights Movement Blacks के लिए स्टार्ट किया, इब्राहेम लिंकन ने Civil War लड़ा, साउथ में cotton cultivation होती थी, North America versus South America, Civil War चुरू हो गया, 1861 से लेकर 1865, चार साल बौर चला, जब भी ब्लाक का किसी नेम पक्ष लिया है, उनके राइट स्लेव को ऐसासिनेट कर दिया गया, इब्राहेम लिंकन को अभी दो हफ्ते पहले लेचर आये ता जरूर देखेगा, और मार्टिल लुदर किंग जूनियर को भी एसासिनेटर दिया गया, बलही 1865 Emancipation Proclamation, बलही स्लेवरी को अबॉलिश कर दिया अमेरिका ने, लेकिन सौ साल लग गए, 1965 तक सौ साल लग गए ब्लाक्स को अपने पर पे, हैना, कोई बलाक्स को राइट्स नहीं थे, ये बैट नहीं सकते वाइट्स के साथ, इनको एजुकेशन राइट्स नहीं थे, जिम क्रोज लॉज थे, रेशियल सेग्रिगेशन था, कहीं पे अगर जो बस में कोई वाइट आ जाए, और बलाक अगर सीट पे बैठा खराब हो गया, हाला कि बहुत सारे लीडर्स आये, ऐसी बात नहीं है, 1865 से लेकर 1965 तक इस बीच काफी लीडर्स आये, डुबाई आये, डुबाई की बाइग्राफियों सोचोलोजिस ते थे, उन्होंने बताए, डवल कॉंशेसनेस का कंसेप्ट दिया, आये बहुत सारे, लेकिन मार्टिल लूदर किंग जूनियर जैसा लीडर कोई नहीं आया, मार्टिल लूदर किंग जूनियर ने जब ये देखा, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम है, अभी तक हमको अपने राइट्स मिले नहीं है, तो लड़ना पड़ेगा, अब लड़ने के लिए इन्होंन महत्मा गांधी को पड़ते थे, महत्मा गांधी के ये स्टूडेंट थे, ठीक है, महत्मा गांधी ने जिस तरीके से ब्रिटेन के बैंड बजाई, उसी तरीके से मार्टिल लूदर किंग ने सिविल राइट्स मुवमट शुरू कर दिया, नॉन वॉयलेंस, इसलिए ये द सारी सरकारे चाती क्या वॉयलेंट हो जाओ, हर एक सरकार चाती है कि बस एक बार बेटा ये वॉयलेंट हो जाए, जैसे भारत में नॉन कॉपरेशन मुवमेंट हुआ था न, 1920 में, गांधी जी बहुत इंटेलिजेंट पॉलिटीशन भी थे वो, 1922 तब तो चला, लेकिन ज सरकार चोड़ेगी नहीं, अब पकड़ पकड़ के लोगों को मारेगी और एक बार अगर लोग पिट गए, तो दुबारा मुवमेंट में नहीं आएंगे, तुरंत गांधी जी ने विड्रॉ कर लिए मुवमेंट, समझ रहे हो, वनना बहुत मार पड़ती, समझ लीजे, य पड़र के जेल में डाला मार दिया था, जान भी लिये हैं आप अमेरिकान अथोरिटीज ने, समझ रहे हैं, तो ये अथोरिटीज तो यही चाहती है, लेकिन मार्टिन लुदर किंग बहुत समार्ट, गांधी जी को पड़ा था उनको पता था कि कैसे मुवमेंट को आगे बढ़ाना है, माउंट गैमरी, 1955, 1955, माउंट गैमरी, बस बॉयकॉट से ये सिविल रैक मुवमेंट शुरू हुआ, और उसके बाद 1955 से लेकर 1965 तक बहुत सारे मुवमेंट हुए, एक मुवी आपको रिकमेंड करूँगा, सेलमा, 1964 के सेलमा मुवेंट से ही आधारित है, अरेस्ट कर लिया गया था, गिरफ्तार कर लिया गया था, तब जॉन F. Kennedy ने बोला था छोड़ दो, अच्छा वेबार करो, जॉन F. Kennedy थोड़े लिब्रल थे, मार्टिन लुदर किंग के साथ थे, लेकि 1963 में मार्टिन जॉन F. Kennedy को मार दिया, उनका एसासिनेशन मेंने कवर क लेंडन भी जॉनसन बड़े कट्टर, कट्टर इन दसेंस की वह बिल्कुल ब्लाक्स को राइट्स इतना देने में पक्षवे नहीं थे, समझ रहे हैं, तो हम यह देखते हैं कि मार्टिन लुदर किंग ने जो civil rights movement यहां पे चलू किये, 1965 में अल्टिमेटली एक के बाद एक act पारित हुए और ब्लाक्स को उनके rights मिले, voting rights मिले, finally, समझ रहे हैं, और इसी लिए 1964 इनको Nobel Peace Prize दिया गया, कमाल की कहानी, यह पूरी मैंने cover की आप देखिएगा, अब हम आते दूसरे पहलू पे, अभी तक तो मैंने आपको सब कुछ बढ़िया बताया, लेकिन आप एक च vaccination attempt हुआ था, ठीक है, बच गए थे यह, किसी तरीके से बच गए थे यह, और इनको कई बार मारने की कोशिश की थे, ऐसा नहीं कि एक ही बार में इनको निप्टा दिया गया, है ना, एक बार इनको चाकु से मारने की कोशिश की गई थी, इनको रोज फोन पे धंक्या मिलती तो भगवान की बेजे वोई थे, उनको बहुत धंक्या मिलती थी, लेकिन इस इंसान ने, जेम्स अर्ल रे ने मार दिया, मार्टे लुदर किंग को, अब जेम्स अर्ल रे कौन है, पहला आमने देख लिया, मार्टे लुदर किंग के बार में आपने समझ लिया, इनका काम क एक क्रिमिनल था, जेम्स अर्ल रे की बात करें, ठीक है, एक क्रिमिनल था, परिवार बहुत अच्छा नहीं था, बचपन में ही माता-पिता गुजर गए, ना पढ़ाई की, कुछ टाइम मिलिटरी में काम किया, मिलिटरी में भी बिल्कुल इनकेपेबिलिटी की वज़े स इसको निकाल दिया गया, highly indisciplined है, उसके बाद ये गुंडई करने लगा, रॉबरी करने लगा, लोगों को परिशान करने लगा, बहुत ही notorious था, crime के लिए famous था, एक ऐसी रॉबरी की, इसको उठा के जेल में डाल दिया, 1958 में इसको 20 साल की सजा मिली थी, 20 साल के लिए जेल मिजोरी जेल में बन था, लेकिन James Earl Ray मिजोरी जेल को तोड़ने में कामियाब हो गया, escape कर गया, समझ रहे हैं, अगर ये मिजोरी जेल को नहीं तोड़ता, तो मार्टिन लुदर किंग जिन्दा रहते, है ना, हलाकि ये क्या भी नहीं सकते, क्योंकि बहुत जान का खतरा था लेकिन काफी टाइम, अगर मार्टिन लुदर किंग और जी जाते, तो समझ लिजे कमाल हो जाता, लेकिन वही चीज है ना, कि आप किसमत में जो लिखा हो तो हो कही रहेगा, James Earl Ray ने जेल को तोड़ दिया, भागा वो, जेल तोड़के 1959 में, अब हम ये देखते हैं, भाग क इस तुमको पकड़ ना सके, तो आप समझी सकते होंगे कि background इसका कैसा रहा होगा, ठीक है, यहाँ पे इसने बकायदा driving license बनाया, जेल से भागा हुआ है ना, पुलिस सर्च कर रही है, और उसके बाद कार चलानी चुरू कर दी, फिर इसने गोला मैं मेक्सिको वे सेटल हू आ गया है कुछ बड़ा करने का, क्या बड़ा करने का, मार्टिन लुदर किंग को मार देते हैं, इसने facial surgery भी कर रही थी, ठीक है ना, facial surgery भी अपने face को भी थपड़ा बदलत, जेंस अर्ल रे ने बोला कि चलो मार्टिन लुदर किंग को मारते हैं, किसी को plan नहीं बताया, अ कुछ लोगों को उसमें अएक dialogue है ना, कुछ लोगों को करीदा नहीं चा सकता, धमकाय नहीं चा सकता, कुछ लोग खाली दुनिया के तबाही देखना चाहते हैं, ठीक है, तो James Earl Ray की बात करें, तो इसने क्या किया, एक इसके बारे में ये बोला जाता है, कि इसलिए इसने म एक उतर Facebook University जो आ रहा है पता नहीं क्या आ रहा है कहां कोई authentication नहीं है बट फिर भी circulate हुआ जा रहा है ठीक है तो ऐसे ही शायद उस समय बहुत शायद तो नहीं था लेकिन वह यह कि सुपर रेसिस्ट था बिल्कुल बिलीव वाइट पर बिलीव करता था ब्लाक्स को नहीं च चाते थे तीसरा और सबसे इंपोर्टेंट इसको लगता था साउथ में जैसा कि मैने बता साउथ में ब्लाक्स के साथ जादा डिस्क्रिमिनेशन होता था तो यहां पर दोस्तो इसने सोचा कि अगर मैं साउथ में मार रहा हूं क्योंकि टेनेसी में ही अल्टिमेट्री आते थे लेकिन ऐसा हुआ नहीं Rule of law अमेरिका में चलता है समझ रहे हैं अब दोस्तों जो मैंने आपको शुरू में बताया था कि मुझे कोई डर नहीं वो एक दिन पहले की बात है ठीक एक दिन पहले तीन अप्रेल को इन्हों नहीं बात बोली थी Martin Luther King ने हम यह देखते हैं क कि जब इसने प्लान बनाया क्या नाम है यह James Earl Ray ने इसने एक राइफल खरी दी और पता था कि Martin Luther King आने वाले है Tennessee Memphis 1968 अप्रेल 1968 में सको पता चल गया कि Memphis अहां पे 1300 सेनिटेशन वर्कर्स की डिमांड को रखने के लिए Martin Luther King आने वाले थे Tennessee जो की South में है Memphis में Tennessee के Memphis में आये Martin Luther King अप्रेल में 3 अप्रेल को आये अब यहां पे प्रोग्राम बहुत बड़ा था 1300 सेनिटेशन वर्कर्स का इनको कौज लेना था उनकी कंडिशन बहुत दखराप इनको पैसा नहीं मिल रहा था तो बकायदा यह मार्च था इनको मार्च करना था और इस peaceful मार्च था यह Martin Luther King जो भी करते थे बिल्कुल पीस्फुल ही करते थे पीस्फुल मार्च था लॉरेन होटल में ठेरे हुए थे लॉरेन होटल की ठीक सामने एक और घर था जहां पे किसी तरीके से जेम्स अरलेन ने व्यवस्था कर ली और उसके बाद गया Martin Luther King की कोई ऐसा तो था ने की प्रेसिडेंट हो या फिर Martin Luther King कोई politician बहुत बड़े हो अक्टिविस्ट थे यह है ना ऐसा तो था ने की सरकार में तो security दिने जाता नहीं थी हाला कि इनको बार-बार वार्निंग मिल रही थी कि थोड़ा सा ध्यान से चलिये लेकिन Martin Luther King डरते नहीं थे उनने का जो होगा सो होगा अब हम देखते हैं कि सामने वाली बिल्डिंग में बाथरूम में बाथरूम से ठीक ये जो मैंने आपको फोटो दिखाई थी ना ये बिल्कुल बाथरूम से ये जो बालकरी है इसका नजारा बिल्कुल अच्छे से दिख रहा था सामने बिल्कुल एक बिल्डिंग थी बा लो यहां से, वरना मैं पकड़ लिया जाओंगा, अपनी राइफल और सब कुछ वही छोड़के चला गया, दो महीने बाद इसको पकड़ा गया, और मुकदमा चलाया गया, इसको 100 साल की सिजा मिली, 99 years imprisonment, मतला जेल में ही रहो जिन्दगी भर, और 1998 में इसका देहांत हो गया, जेल में ही इसका देहांत हो गया, तो आधी से जाधा जिन्दगी इसकी जेल में कटी, और आज भी ये कोई पक्के तोर पे नहीं बता पाया कि जेम सलरे ने मारा क्यों, हलाकि कयास यही लगाय जाते है, 99% यही चांसेज है, सुपर रेसिस्ट से थाई है, और मार्टिल लुदर किंग को हमने खो दिया, अब जैसे ही मार्टिल लुदर किंग का देहांत हुआ, वैसे ही दंगे भढ़क गए, ठीक है, 100 से जाधा शेहरों में दंगे भढ़क गए, लोगों ने प्रॉपरेटी को जलाना चुरू कर दिया, लोग हिंसक हो यह जो अपील है वो काम कर गई, जॉंसन ने बोला कि बिलकुल हिंसा से दूर रहें, कभी भी मार्टिल लुदर किंग नहीं चाहते थे, किसी भी तरीके के हिंसा और आज उनके नाम पे हिंसा और यह बहुत ही दुखद है, तब जाके इसको कंट्रोल किया गया, लेकिन दो फिचर था, I hope आपको पसंद आया होगा, खुश रहें पड़ते रहें, देसे सिद्धां तक नहीं होतरी, signing off.